नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel Clean News MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। किसानों के लिए जरूरी खबर, सीएम मोहन यादव ने दिए ओलावृष्टि प्रभावित इलाकों के सर्वेक्षण के निर्देश। सीएम मोहन यादव ने पिछले दिनों कई जिलों में हुई ओलावृष्टि के कारण फसलों को हुए नुकसान के सर्वेक्षण के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने कलेक्टर्स को तत्काल प्रभाव से सर्वे करने को कहा। इसी के साथ उन्होंने कहा कि किसान परेशान ना हो, सरकार पूरी तरह से उनके साथ है। रीगल के अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन पहुंचने के लिए बनेंगे तीन रास्ते, जमीन जुटाने की कोशिश में लगा प्रशासन। इंदौर में तेजी से मेट्रो का विस्तारीकरण किया जा रहा है और निर्माण कार्य लगातार देखने को मिल रहे हैं। रिजर्व टॉकी चौराहे पर मेट्रो का अंडरग्राउंड स्टेशन बनाए जाने वाला है। इस स्टेशन तक पहुंचने के लिए रेलवे के द्वारा तीन रास्ते तैयार किए जाने वाले हैं। ये तीन रास्ते कुछ इस तरह से निकाले जाएंगे कि रीगल के अलावा प्लेटफॉर्म नंबर एक और नेहरू पार्क के आइलैंड प्लेटफॉर्म से आसानी से जनता मेट्रो स्टेशन पहुंच सके। एक से पांच साल तक के बच्चों को लगने जा रही जापानी बुखार की वैक्सीन। मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य विभाग से जुड़ी एक बड़ी और अच्छी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि इन दिनों प्रदेश में जापानी बुखार के कई केसेस सामने आ रहे हैं, जिसके चलते सरकार इस मामले में गंभीरता दिखाते हुए बड़ा फैसला ले रही है, जिसके तहत सरकार जापानी बुखार से बचाव के लिए वैक्सीनेशन अभियान चलाने जा रही है। इंदौर के रालामंडल में जीवाश्म संग्रहालय मार्च में होगा शुरू, टिकट दरें तय होना बाकी। डायनासोर के अंडे समुद्री जीवों और भीमकाय पेड़ों के करोड़ों वर्ष पुराने जीवाश्म को नजदीक से देखने को लेकर पर्यटकों का इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। रालामंडल अभयारण्य में मार्च में नर्मदा जीवाश्म संग्रहालय का उद्घाटन किया जा सकता है। इसके लिए मुख्यालय को इंदौर वन मंडल ने सूचित कर दिया है। 16 फरवरी से भोपाल हाट में लगेगा श्री अन्न प्रोत्साहन व कृषि विज्ञान मेला। दो दिवसीय किसान मेले का आयोजन 16 फरवरी से भोपाल हाट में आयोजित किया जाएगा। ये मेला कलेक्टर और अध्यक्ष आत्मा गवर्निंग बोर्ड एवं उप संचालक कृषि जिला भोपाल के द्वारा 17 फरवरी तक सुबह 10 से रात 8 बजे तक आयोजित होगा। भाजपा के राज्यसभा प्रत्याशियों ने दाखिल किया नामांकन, सीएम मोहन यादव, शिवराज वीडी शर्मा रहे मौजूद। भाजपा के चारों उम्मीदवारों माया नारोलिया, डॉक्टर एल मुरुगन, बंशीलाल गुर्जर और उमेश नाथ महाराज ने गुरुवार सुबह करीब साढ़े ग्यारह बजे पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के साथ रिटर्निंग अफसर के दफ्तर पहुंचकर राज्यसभा चुनाव के लिए नामांकन दाखिल किया। सात जिलों में वज्रपात का येलो अलर्ट, बारह जिलों में कोहरा छाने की संभावना। मध्य प्रदेश का मौसम एक बार फिर से बदल गया है, जिसके चलते प्रदेश में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश होने और बौछारें पड़ने की संभावना है। मौसम विभाग ने सात जिलों में वज्रपात का येलो अलर्ट जारी किया और बारह जिलों में कोहरा छाने की संभावना जताई गई है।
चयनित पटवारियों को नियुक्ति देगी एमपी सरकार, ग्रुप दो और सब ग्रुप चार के रिजल्ट भी होंगे घोषित। मध्य प्रदेश सरकार पटवारी के चयनित अभ्यर्थियों को जल्द ही नियुक्ति देगी। जांच आयोग ने पटवारी भर्ती परीक्षा को क्लीन चिट दे दी है। पटवारी भर्ती परीक्षा के घोषित परिणाम के आधार पर नियुक्ति करने के निर्देश दिए गए। ग्रुप दो और सब ग्रुप चार के परिणाम भी जल्द ही घोषित होंगे। अब सड़क पर बाइक से पटाखा फोड़ने वालों की खैर नहीं। इंदौर पुलिस ने दो घंटे में पकड़ ली 25 मॉडिफाइड बाइक्स। इंदौर की पुलिस ने पटाखा फोड़ने वाली बुलेट बाइक से शहर को पूरी तरह से मुक्त करने के लिए कमर कस ली है। पुलिस न सिर्फ शहर के विभिन्न स्थानों पर चेकिंग करेगी, बल्कि बाइक्स को मॉडिफाई कर उनके साइलेंसर में पटाखा लगाने वाले मैकेनिक के खिलाफ भी एक्शन लेगी। साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड में निकली 1425 पदों पर भर्ती। साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड ने ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के पदों पर बम्पर भर्ती निकाली है। रिक्त पदों की संख्या कुल 1425 है। आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इच्छुक उम्मीदवार 27 फरवरी 2024 तक आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।